इंडिया खेलना चाहते हो तो अपने गेम का लेवल ऊंचा करना होगा।
कौन है तू?
प्रलय।
तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके चैनल Av box office में। दोस्तों ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज हम बात करेंगे फिल्म पुष्पा the rule की बेहतरीन अपडेट के बारे में। फिल्म के बारे में बताएंगे आपको और दोस्तों आपको बताएंगे कि मूवी रिलीज होने के पहले कितने करोड़ रुपए कमा चुकी है और दोस्तों इसी क्या दिक्कत आ गई फिल्म में जिसे चलते इस फिल्म की शूटिंग भी आगे बढ़ चुकी है। वहीं पर दोस्तों हम आपको बताएंगे फिल्म रामायण मूवी के बारे में और दोस्तों हम बात करने वाले हैं बेहतरीन और दोस्तों one of the best film welcome to the jungle के बारे में, जिसके अंदर आप सभी को पता है कि काफी बड़े बड़े कैरेक्टर काम करते हुए नजर आने। साथ ही साथ दोस्तों हम बात करेंगे फिल्म Bade Miyan Chote Miyan के अभी तक के box office collection के बारे में और दोस्तों बात करेंगे फिल्म मैदान मूवी के box office collection के बारे में। तो चलिए दोस्तों, मेरा नाम है आकाश, आप देख रहे हैं Av box office. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें सबसे पहले Bollywood film industry, south film industry या फिर दोस्तों हॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री, कहीं पर भी इनका नाम ले लो इनके फैंस आपको मिल ही जाएंगे। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं स्टाइलिश स्टार अल्लू अर्जुन सर की। अब आप सभी को पता है कि इनकी फिल्म पुष्पा the rule, जिसका हम सभी के बीच में काफ़ी जल्द रिलीज होना है और आपको पता है कि मूवी का जो बजट है वो 500 करोड़ रुपए हमको देखने के लिए मिल रहा है। और दोस्तों मूवी को हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ भाषा में रिलीज करा जाएगा। अब दोस्तों आप सभी के बीच में ये खबर तो निकल के आ चुकी थी कि मूवी के जो डिजिटल राइट्स हैं वो दोस्तों नेटफ्लिक्स ने खरीद लिए हैं 275 करोड़ रुपए में। और दोस्तों ऐसा लगता है कि ये डील शायद से 300 करोड़ रुपए में भी पक्की हो जाए। यानी कि दोस्तों यहाँ पर पुष्पा मूवी ने RRR movie के रिकॉर्ड तो ऑलरेडी तोड़ दिए हैं। पर दोस्तों मेन बात क्या है तो दोस्तों आपको बता दें कि डिस्ट्रीब्यूटिंग जो राइट्स है वो भी ऑलरेडी बिक चुके हैं और दोस्तों वो बिके हैं 200 करोड़ रुपए में। अब दोस्तों डिजिटल राइट्स बिके 300 करोड़ में और दोस्तों डिस्ट्रीब्यूटर राइट्स बिके हैं 200 करोड़ रुपए में। और दोस्तों मूवी का जो बजट है वो है 500 करोड़ रुपए। यानी कि दोस्तों केवल स्टारडम के दम पर ही पुष्पा मूवी ने अपना बजट केवल 2 राइट्स बेच के कमा लिए। अब दोस्तों आप सभी को पता है कि जब इस मूवी के अदर राइट्स बेचे जाएंगे तो ये फिल्म 1000 करोड़ रुपए का कलेक्शन तो रिलीज होने के पहले ही कर लेगी। यानी कि दोस्तों पुष्पा भाऊ ने वाकई में बता दिया कि मैं झुकेगा नहीं साला। चलिए दोस्तों हमारी अगली अपडेट निकल के आती है फिल्म रामायण को लेकर, जिसके अंदर आपको starrer Ranbir Kapoor, rocking star Yash और साई पल्लवी काम करते हुए नजर आ रही है। दोस्तों हमने आपको बताया था कि इस मूवी के जो सेट्स है उसके ऊपर 85 करोड़ रुपए खर्च करे गए हैं, जो कि दोस्तों एक काफी बड़ा नंबर होता है किसी भी सेट्स को तैयार करने के लिए। पर दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर रामायण मूवी के ना जो सेट्स का खर्चा है वो 110 करोड़ रुपए में पहुंच चुका है और जहां पर मूवी का बजट बताया जा रहा था 500 करोड़ रुपए, वो 600 करोड़ रुपए भी हो सकता है। क्योंकि दोस्तों यहां पर स्टार कास्ट की जो सैलरीज है उसको मिलाकर के ये फिल्म अपने पहले पार्ट में 275 से 300 करोड़ रुपए के आसपास खर्चा कर रही है। यानी कि आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस मूवी के ऊपर काम करने के लिए 300 करोड़ रुपए तो और चाहिए ही चाहिए। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मूवी रामायण हम सभी के बीच में अपने पहले पार्ट में 600 करोड़ रुपए का बजट लेके चलने वाली है। तो दोस्तों हमारी अगली अपडेट निकल के आती है film welcome to the jungle को लेकर के। आप सभी को पता है कि इस मूवी के अंदर संजय दत्त, सुनील शेट्टी, Akshay kumar, अरशद वारसी, जावेद जाफरी, रवीना टंडन और दोस्तों कई सारे दिग्गज कलाकार इस फिल्म में काम करते हुए नजर आएंगे। अब दोस्तों जहां पर फिल्म का नाम है welcome to the jungle और दोस्तों इस मूवी के अंदर कॉमेडी ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि इस मूवी के अंदर इस तरीके की कॉमेडी होने वाली है जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। फिलहाल में दोस्तों इस मूवी की जो अपडेट निकल के आई है वो ये है कि इस मूवी का जो मेन सॉन्ग होने वाला है welcome, उसके अंदर दोस्तों 330 जो कैरेक्टर हैं वो तो दोस्तों मेन लीड के रहेंगे, पर दोस्तों उसके अलावा 500 बैकग्राउंड डांसर्स के साथ में इस सॉन्ग को शूट करा जाएगा। यानी कि आप अंदाजा लगा सकते हैं कि केवल सॉन्ग को शूट करने के लिए 500 बैकग्राउंड डांसर हैं। यानी कि दोस्तों ये फिल्म वाकई में तबाही मचा सकती है और दोस्तों वक्त बताएगा कि ये फिल्म अपने पहले दिन कितने करोड़ की ओपनिंग लेगी। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं हमारी फिल्म Bade Miyan Chote Miyan की तरफ। तो दोस्तों फिल्म को box office पर लगे हुए को हो चुके हैं 12 दिन कंप्लीट और दोस्तों हम आपको बताएंगे कि फिल्म ने अपने 12 दिनों में कितने करोड़ रुपए कमा लिए और साथ ही साथ दोस्तों मूवी अपने 13वें दिन कितने करोड़ रुपए का प्रेडिक्शन बता रही है। साथ ही साथ दोस्तों मूवी ने अभी तक हम सभी के बीच में कितने करोड़ रुपए कमा लिए हैं। तो चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारी अपडेट की तरफ। वेल फ्रेंड, इस फिल्म ने हम सभी के बीच में अपने पहले दिन यानी कि दोस्तों box office पर ओपनिंग वाले डे 15 करोड़ 65 लाख रुपए कमाए थे, जबकि दोस्तों मूवी ने अपने पहले हफ्ते में सभी फिल्मों के रिकॉर्ड तोड़ते हुए एक दोस्तों शानदार कलेक्शन करा था और दोस्तों कमा लिए थे 49 करोड़ 90 लाख रुपए। अब दोस्तों बात करी जाए तो ये फिल्म अपने 12वें दिन का जो कलेक्शन है वो करते हुए नजर आई लगभग 80 लाख रुपए। तो दोस्तों वहीं पर इस फिल्म ने अपने 13वें दिन लगभग एडवांस बुकिंग में 40 लाख रुपए का एडवांस बुकिंग कलेक्शन कर लिया है। जिससे चलते दोस्तों ये फिल्म अपने 13वें दिन केवल 70 लाख रुपए का कारोबार करते हुए नजर आ रही है। और दोस्तों अगर इस फिल्म के 13 दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन की बात करें तो वो हमको देखने के लिए मिलता है 56 करोड़ 75 लाख रुपए, जिससे चलते इस फिल्म का जो ग्रॉस कलेक्शन है वो हमको 76 करोड़ का देखने के लिए मिल रहा है। अब दोस्तों आपको बता दें कि जहां पर फिल्म के अंदर आपको एक्शन, सस्पेंस और ड्रामा देखने के लिए मिलता है, वहीं पर दोस्तों मूवी का जो बजट है वो 350 करोड़ रुपए और मूवी ने केवल इंडियन नेट कलेक्शन में 60 करोड़ का भी आंकड़ा पार नहीं करा। यानी कि दोस्तों कहीं ना कहीं फिल्म Bade Miyan Chote Miyan हो चुकी है एक काफी बड़ी फ्लॉप। अब दोस्तों बात करें हमारी अगली फिल्म यानी कि दोस्तों मैदान के बारे में, तो आप सभी को पता है कि इस फिल्म को काफी अच्छा सपोर्ट मिलना चाहिए था, और दोस्तों अगर यह फिल्म अगर सोलो रिलीज होती है तो मुझको यकीन था कि यह फिल्म बड़े बड़े रिकॉर्ड्स को तोड़ने वाली थी। जी हाँ दोस्तों, मैदान फिल्म जिसको कई बार पोस्टपोन करा गया और दोस्तों आखिरकार अब ये हम सभी के बीच में रिलीज हो चुकी है। दोस्तों इस फिल्म को मैं पर्सनली देख के आ चुका था और दोस्तों फिल्म वाकई में शानदार और जानदार है। फिल्म आपको कहीं पर भी बोर नहीं करने वाली और फिल्म की लेंथ 3 घंटे होने के बावजूद भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपने 3 घंटे इस फिल्म को देखने में बिताए हैं। जी हाँ दोस्तों, फिल्म इंटरेस्टेड है। दोस्तों फिल्म मैदान जो कि एक भारतीय स्पोर्ट ड्रामा फिल्म है जिसके अंदर आपको Ajay Devgan, प्रिया मानी और दोस्तों गजराज राव जैसे और भी कई सारे दिग्गज कलाकार काम करते हुए नजर आते हैं। फिल्म को डायरेक्ट करा है अमित शर्मा ने और फिल्म को प्रोड्यूस करा है जी स्टूडियो ने। अब अगर हम बड़े फिल्म के कलेक्शन की तरफ तो दोस्तों मूवी ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली थी 4 करोड़ 50 लाख रुपए की, जो कि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कम थी। वहीं पर दोस्तों फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में 28 करोड़ 35 लाख रुपए कमाए थे। अब दोस्तों बात करें फिल्म के 12वें दिन के कलेक्शन की तो वो हमको देखने के लिए मिला 70 से 75 करोड़ रुपए और इस फिल्म का 12 दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन 36 करोड़ 30 लाख रुपए हो चुका था, जिसे चलते इस फिल्म का जो ग्रॉस कलेक्शन है वो हमको 43 करोड़ रुपए देखने के लिए मिला। और दोस्तों फिल्म ने विदेशी मार्केट यानी कि ओवरसीज से कमा लिए 7 करोड़ रुपए, जिसका वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है 50 करोड़ 30 लाख रुपए। अब दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है कि यहाँ पर मैदान फिल्म ने तो अपने बजट से थोड़ा सा कम कलेक्शन करा है, पर दोस्तों कहीं ना कहीं Bade Miyan Chote Miyan अपने बजट का केवल 10% ही कलेक्शन कर पाई है। जी हाँ दोस्तों, 50 करोड़ रुपए। अब दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है, आपको इन दोनों में से कौन सी फिल्म अच्छी लगी? वैसे दोस्तों बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में तो और भी कई सारी बड़ी बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है, आपको क्या उनकी जानकारी चाहिए कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों आपके और हमारे चैनल Av box office को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारी अगली अपडेट की तरफ। जब तक के लिए ध्यान रखिएगा अपना और अपने माता पिता का। जय हिंद, वंदे।